बनाएंगे पनीर की बहुत ही डिलीजियस स्वीट्स जिसको आप संदेश भी बोल सकते हैं यह बहुत ही आसान तरीकों से बन जाता है और बहुत ही कम सामान से यह स्वीट्स बनता है तो इसको आप रक्षाबंधन के त्योहार पे या किसी भी त्योहार पे आप बनाएं और बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं हेलो एब्रिवन आज हम बनाएंगे घर के निकलेवे पनीर से बहुत ही टेस्टी मिठाई तो यह हमने 200 ग्राम 200 ग्राम के लगवक घर के दूज से पनीर को निकाल लिया है इसको हम प्लेट मे ट्रांसफर कर लेंगे और अब हम एक जार लेंगे इसमें हमने पहले से ही चीनी को पीछ लिया है तो इस मिठाई के लिए चीनी को पीछना आवस्यक है और अब हम इसमें यह पनीर तोड़के डाल देंगे सारे पनीर को और अब इसको हम बढ़ियां से मिक्स करके ग्राइंड कर लेंगे बढ़ियां से स्मूध तो यह देखे फ्रेंड्स कितना स्मूध हमारा पनीर फेट के बढ़ियां से यह स्मूध हो गया है तो चलिए अब इसको हम प्लेट में फिर से ट्रांसफर कर लेते हैं तो अब हम इस पनीर को एक प्लेट में ट्रांसफर कर लेंगे तो यह दिखिए अब हम इसको थोड़ा सा और सॉफ्ट कर लेंगे हाथों से और इसका हम एक डो की तरह लगाके इसको दो भागों में डिवाइट कर देंगे तो यह हमने दो भागों में ऐसे डिवाइट कर लेना है और इसको हमको दूसरे प्लेट में रख लेना है और आब हम इस प्लेट को साइड में रख देंगे इसको हमको बाद में यूज करना है इसमें और अब इसमें हम थोड़ा सा चीनी मिला लेंगे पीशा हुआ चीनी जो हमने पीश के रख लिया था तो दो चमस यह हम चीनी मिला लेंगे अब हम इसको बढ़िया से चीनी में मिला लेंगे चेने को बढ़िया से फैंट लेंगे इसी तरह मसल मसल के इसी तरह हमको मसल मसल के इसको बढ़िया से मिला लेना है तो यह देखिए हमारा पनीर बहुत ही बढ़िया से मिला लिया है हमने इसको और अब हम चलते हैं अगले प्रोसिस के तरह है कि बहुती सॉफ्ट हो गया है और अब हम एक पैन लिये हैं और उसमें हमने एक कप दूढ को डाल दिया है और इसमें हम एक चमश चीनि डाल देंगे और इसको अच्छे से उबनने तक इसको अच्छे से पका लेंगे और आप हम इसमें ये मिल्क पाउडर दो बड़े चमश डाल देंगे इसको बढ़िया से मिलाते हुए इसको अच्छे से पका लेंगे इसकी जगा पे आप चाहें तो उसमें कंडेंस मिल्का भी यूज कर सकते हैं और मैं तो इसी को इसी तरह मिल्क पाउडर को इसी तरह बनाकर उस मिठाई में यूज करूगी इसको हम विसलर की सहता से बढ़िया से इसको फैटते हुए पका लेंगे तो यह देके फ्रैंड से मिक्स हमारा रेडी हो चुका है गैस को हम आफ कर देते हैं और अब हम एक कडाई लेंगे उसमें हम यह फैटे हुए पनीर डाल देंगे और गैस को हम मेडिया में रखते हुए इसको अच्छे से पका लेंगे जो हम चेनी डाले थे इसमें चेनी हमारा मेल्ट हो रहा है तो यह गीला हो रहा है पनीर धीरे धीरे यह में खाई आप रक्षा बंधन तेस्ते हार किसी पर भी बनाईए और खाईए बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रैंड्स तो यह हमारे पनीर अच्छे से भुण चुके हैं आप इसमें हम यह जो मिल्क पाउडर हो मिक्स है उसको मिला लेंगे और इसको भी हम अच्छे से चलाते हुए पकाएंगे इसमें हमारे पनीर में शाइन भी आने लगा है ओयलीज कर चुका है इस स्टेज़ पर हम गैस को अफ कर देंगे और खोड़े से ठंडा होने के लिए रग देंगे और अब इसको प्लेट में टांसफर करके इसको ठंडा होने देंगे इस mix को हम हज़का ही ठंडा होने देंगे पूरा ठंडा नहीं होना है तब ही हम इसके लड्डू बनाएंगे तो mix हमारे थोड़े से ठंडे हो चुके हैं आप इस में हम यह थोड़े से लाइची के दान डाल देंगे कुटके और यह जो पहले वाला आपनीर रखा था इसको भी हम मिक्स कर लेंगे और इसको आप बढ़िया से हाथों से दिया हिसका इसी तरह हमको बढ़िया से मिक्स कर लेना है यह मिठाई बहुत ही टेस्टी बनती है फ्रेंड्स तो इस तरह से आप लोग एक बार जरूर बनाईए और हम इसके लड्डू। रेडी करेंगे इस तरह के से एक नीबू कई आकार का लड्डू ले मिक्स लें और इसका लड्रू त्यार करें और हमने यह मिल्क पाउडर लिया है इसको हम इसमें इसा कोट करना लेंगे एक लड़ू हमारा रेडी हो गया है इसी तरह हम सारे लड़ू बना लेंगे यह तुम और नहीं नहीं तो यह देखे प्रेंड्स बहुत ही सॉफ्ट सूपर सॉफ्ट मिठाई की रेसिपी आप लोग को हमने दिखाई है तो इसी तरह आप लोग भी बनाई है और खाईए और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब और शेर करना आप लिए फ्रेंड्स बहुत ही सॉफ्ट बने हुए है यह लड्डू सुखे मेवे की लड्डू इसको आप संदेश भी बोल सकते हैं बैंगॉली स्वीट सेफ फ्रेंड्स तो अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब और शेर करना आप लिए फ्रेंड्स अगले वीडियो में फिर मिलते हैं तब तक के लिए टेक केर और थैंक्यू फ्रेंड्स